एशिया भर में धान की फसल के लिए बड़े पैमाने पर विनाशकारी सिद्ध हुए है फुदकों पर नियंतरन पाना मुश्किल है क्योंकि शुरुआती दोर में इनका पता लगाना असान नहीं होता और जब तक किसान नहीं देखते हैं तब तक ये कीट फसल में अपने पैर जमा जोकी होती है और इसी के लिए कीट की ऐसी सुस्थाफित अबादी पर कई कीट नाशक कंपॉंट्स बेयसर साबित होते हैं जब ये समस्या बड़ा रूप धारन करती हैं तब पौदे सूकर भूरी हो जाते हैं और किसान का बड़े पैमानी पर नुकसान होता है पारैक्सॉल के इस्तिमाल से किसानों का आत्म विश्वास बढ़ेगा फुदको पर नियंतरन पाने के लिए उप्योग में लाए जाने वाले दूसरे कीट नाशकों की तुलना में पारैक्सॉल का ये अनुका काम करने का तरीका बहुत ही असरदार है ये है एक नया कीट नाशक है और इसमें कोई क्रॉस रेजिस्टेंस नहीं है पैक्सलाओन इस्तेमाल करने के बाद आप मुझे फुदके कहीं भी दिखाई नहीं देते इस नए उत्पादन के कारण काम करने का तरीका पुरी तरह बदल गया है पायरेक्सॉल के सक्रिये घटकों और प्रतिपादित उत्पादनों ने धान के एको सिस्टम में मौझूद, मकड़ी, परभक्षी, पेरासी डाइट्स की और बढ़िया सुम्रिद सुरक्षा का परदशन किया है पैक्सलाओन के इस्तेमाल से मुझे बढ़िया फसल मिली है मैं बहुत खुश हो मैंने पहले इट पैक्सलाओन का प्रयोग किया और मुझे बढ़िया फसल मिली हमें फसल के शुरुआती दोर में ही अच्छे उत्पादन का इस्तिमाल करना चाहिए इससे हम फुदकों पर बुन्यादी तोर पर नियंद्रन पा सकते हैं जिससे बाद में उन कीडों के संक्या कम हो जाती है जी हाँ फुदकों की समस्या का सामना करने का मेरा तरीका मैंने बदल दिया है अब मुझे उनसे कोई डर नहीं ये नया उत्पादन ऐसे ही कही और उत्पादनों के लिए नया मान दंड बनेगा मुझे इस पर पूरा विश्वास है और मुझे लगता है कि किसान इसका बड़े पैमाने पर इस्तेमाल करेंगे हम सला देंगे कि किसान पहले पायरेक्सल का प्रयूप करे क्यूकि इससे वो निश्चिंत हो सकते हैं लंबे समय तक सुरक्षा और आश्वासन देगा अंत में भरपूर पैदावार का पायरेक्सल के इस्तिमाल के बाद धान के पौधे की पतिया नाजुक हो जाती है दाने का रंग और भी सुनेरा होता है और तने का रंग और भी हरा दिखता है खुद के अब कभी भी नहीं देखे जाएंगे फसल कटाई के बाद धान का वजन पहले से काफी जादा है मैं अगले साल भी पैक्सलोन ज़रूर इस्तिमाल करूँगा हम इसका इस्तिमाल करते रहेंगे इस बदलाब के बाद मैं बहुत खुश हूँ हमें अब भविश्य पर अधिक भरोसा है